तो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारी आज की स्टोरी का टाइटल है the portrait of a lady, जिसके राइटर हैं Khushwant Singh. इस स्टोरी की मदद से Khushwant Singh ने और अपनी ग्रैंड मदर के बीच के रिलेशनशिप को रिफ्लेक्ट करते हैं। इस स्टोरी से उन्होंने रीडर्स के माइंड में अपने बचपन की इमेजिनेशन को क्रिएट करने की कोशिश की है। स्टोरी के लास्ट में आपको उनकी ग्रैंड मदर के बारे में कुछ अलग एक्सपीरियंसेस भी होंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। इस स्टोरी की शुरुआत में Khushwant Singh कहते हैं कि वो अपनी ग्रैंड मदर को पिछले 20 सालों से जानते हैं और जब से उन्होंने होश संभाला है और जब से अपनी ग्रैंड मदर को देखा है वो उन्हें हमेशा बूढ़ी ही दिखाई दी है। फिर वो आगे कहते हैं, उन्होंने सुना था कि उनकी दादी जब यंग थी तो बहुत खूबसूरत थी और उस समय Khushwant Singh के दादाजी भी जिंदा थे, जिनकी तस्वीर अब घर की दीवार पर लटकी हुई है। तस्वीर में वो काफ़ी एज के लग रहे हैं। उन्होंने एक बड़ी पगड़ी पहनी हुई है और उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी उनकी चेस्ट तक आ रही है। राइटर यहाँ रुक कर अपनी ग्रैंड मदर के बारे में फिर सोचता है। वो इमेजिन ही नहीं कर पा रहा था कि कभी उसकी ग्रैंड मदर यंग और ब्यूटीफुल भी थी, जैसा वो बताती थी, और जो वो गेम्स बचपन में खेला करती थी छोटे होने पर। और राइटर अपनी दादी की चाइल्डहुड स्टोरीज जो वो बताती थी उनको भी बिलीव नहीं कर पा रहा है। हाँ, वो ये मान सकता है कि उनकी लाइफ में भी मॉरल स्टोरीज ज़्यादा होंगी, जिनके बारे में वो राइटर और उनके कज़न्स को स्टोरी सुनाती थी। इससे ये पता चलता है कि राइटर की दादी काफ़ी ज़्यादा एजेड थी। आगे राइटर अपनी दादी का फिजिकल डिस्क्रिप्शन भी देते हैं। उनकी दादी छोटी थी, थोड़ी सी मोटी थी और थोड़ा झुककर चलती थी। उनके फेस पर बहुत झुर्रियाँ थी। पिछले 20 सालों से राइटर को अपनी दादी यही सेम लुक में दिखाई दे रही थी। वो हमेशा सफ़ेद कपड़े पहनती थी जिस पर दाग नहीं होते थे। उनके एक हाथ में हमेशा एक माला होती थी और दूसरे हाथ से अपनी पीठ के पीछे करके सपोर्ट देने के लिए वो चलती थी। उनके बाल सिल्वर कलर के थे जो बेहद अच्छी तरह से कंघी करे हुए और नीट एंड क्लीन लगते थे। राइटर के मुताबिक वो प्योरिटी, वाइटनेस और पीस का एक लाइव एग्जाम्पल थी। राइटर की ग्रैंड मदर हमेशा प्रेयर्स चैंट करती रहती थी। आगे राइटर बताते हैं कि वो ग्रैंड मदर के साथ विलेज में रहते थे। वो दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त थे। जब Khushwant Singh छोटे थे तो उनके पेरेंट्स उनको ग्रैंड मदर के पास ही छोड़ गए थे और खुद सिटी में आ गए थे सेटल होने। Khushwant Singh की ग्रैंड मदर उन्हें डेली सुबह उठाकर स्कूल के लिए रेडी करती थी। रेडी करते टाइम भी उनकी ग्रैंड मदर प्रेयर्स रिसाइट करती रहती थी। वो स्कूल जाने से पहले राइटर के लिए एक वुडन स्लेट, एक इंकपॉट और एक रेड पेन रेडी करके राइटर को देती थी। सुबह नाश्ते में राइटर एक मोटा पराठा मक्खन और चीनी लगाकर खाते थे। ग्रैंड मदर और राइटर दोनों ही राइटर को छोड़ने उसके स्कूल जाते थे। ग्रैंड मदर स्ट्रीट डॉग्स को फीड कराने के लिए अपने साथ चपातियाँ भी ले जाती थी। राइटर के स्कूल के साथ एक टेम्पल अटैच था।
जब तक राइटर अपना स्कूल अटेंड करते थे, तब तक राइटर की ग्रैंड मदर उसी टेंपल में बैठकर स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी। वापसी में दोनों साथ ही घर आ जाते थे। विलेज के मेन डोर पर उन्हें विलेज डॉग्स मिलते थे, जो चपाती के लिए उन्हें घर तक फॉलो किया करते। ग्रैंड मदर उन्हें चपातियाँ देती। अक्सर उन डॉग्स में चपातियों को लेकर लड़ाई भी हो जाती थी और धीरे धीरे करके अब वक्त बीतता गया। अब Khushwant Singh के पेरेंट्स भी सिटी में अच्छे तरीके से सेटल हो चुके थे, तो उन्होंने Khushwant Singh और उनकी ग्रैंड मदर को अपने पास सिटी में ही बुला लिया और यहीं Khushwant Singh की लाइफ में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आया। इससे उनकी और उनकी ग्रैंड मदर की फ्रेंडशिप पर काफ़ी गहरा इफेक्ट पड़ा। अब वो और उनकी grand mother same room share करते थे, लेकिन अब वो Khushwant Singh को और ज़्यादा कंपनी नहीं दे पाती थी। रीज़न ये था कि अब Khushwant Singh English medium school जाने लगे। एक मोटर बस आती और उनको पिक करती और छोड़ जाती। अब स्ट्रीट्स में भी कोई डॉग्स नहीं होते थे जिन्हें वो चपातियाँ खिला पाती, तो उन्होंने अपने घर के वरामडे में ही चिड़िया को ब्रेड के टुकड़े खिलाना शुरू कर दिया। कई साल बीत गए। Khushwant Singh और उनकी ग्रैंड मदर का इंटरेक्शन अब और कम हो गया। कुछ समय के लिए वो कंटिन्यू Khushwant Singh को उठाती थी और स्कूल के लिए तैयार करती थी, और जब वो स्कूल से आते तो उनसे पूछा करती कि आज स्कूल में क्या सीखा। इस पर Khushwant Singh साइंस और इंग्लिश के वर्ड्स यूज़ करते तो वो समझ नहीं पाती और काफ़ी सैड हो जाती, क्योंकि उनकी ग्रैंड मदर इन सब्जेक्ट्स में उनकी कोई मदद नहीं कर सकती थी। और उन्हें देखकर ये भी दुख होता था कि स्कूल में भगवान और धार्मिक चीज़ों के बारे में भी नहीं पढ़ाया जाता था। वो इस तरह की एजुकेशन को सही नहीं मानती थी। जब उन्हें ये पता चला कि Khushwant Singh ने म्यूज़िक लेसन्स लेना भी शुरू किया है, उससे वो और डिस्टर्ब हुई, क्योंकि उनके मुताबिक म्यूज़िक बैगर्स और प्रोस्टिट्यूशंस की आर्ट थी और उन लोगों जैसे डिसेंट फैमिली के लोगों के लिए म्यूज़िक नहीं है। और यही वजह थी उन्होंने Khushwant Singh से बात करना बंद कर दिया। अब जब Khushwant Singh और बड़े हुए तो वो यूनिवर्सिटी चले गए। वहाँ उनका अपना रूम था और ये वो टाइम आ चुका था जब Khushwant Singh और उनकी ग्रैंड मदर के बीच का लिंक कम्प्लीटली टूट गया। अब उनकी ग्रैंड मदर की लाइफ और प्राइवेट हो गई। वो अब अपना पूरा दिन चरखा चलाकर बिताती थी। सुबह सनराइज़ होने से लेकर शाम के सनसेट होने तक वो शांति से बैठी रहती और प्रेयर्स रिसाइट करती रहती। दिन में वो अक्सर चिड़िया को खाना खिलाती थी जो वरामडे में अक्सर आया करती थी। ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े करके वो बहुत सारी चिड़िया को डेली खाना खिलाती। कई बर्ड्स उनकी लेग्स पर बैठ जाती, कुछ उनके शोल्डर्स पर और कुछ उनके हेड पर। वो कभी उन्हें शू करके भगाती नहीं थी, बस मुस्कुराती थी। पूरे दिन वो आधा घंटा वो सबसे ज़्यादा खुश रहती थी। जब ऑथर ने फर्दर स्टडीज़ के लिए अब्रॉड जाने का फ़ैसला किया तो उन्हें लग रहा था कि शायद वो अब अपनी ग्रैंड मदर को आखिरी बार देख रहे हैं, क्योंकि वो अब पाँच लंबे सालों के लिए जा रहे थे।
जैसे ही पूरी फैमिली और ग्रैंड मदर राइटर को छोड़ने स्टेशन पहुँचे तो उनकी ग्रैंड मदर ने उन्हें कस के पकड़ लिया और उनके माथे पर किस किया। वो सोच रहे थे शायद ये अब उनके और ग्रैंड मदर के बीच में लास्ट फिजिकल कांटेक्ट था। हालांकि उनकी ग्रैंड मदर सेंटिमेंटल नहीं थी, लेकिन जब Khushwant Singh पाँच साल बाद वापस आए तो उनकी दादी जी भी उन्हें स्टेशन पर लेने आई और वे बिल्कुल वैसी ही दिखाई दे रही थी जैसे हमेशा से दिखती थी। उन्होंने फिर से Khushwant Singh को अपनी आर्म्स में ले लिया और वो अब भी प्रेयर्स रिसाइट कर रही थी। उस शाम को एक बड़ा बदलाव हुआ। अपने रेगुलर रूटीन से अलग उस दिन उन्होंने इवनिंग में प्रेयर रिसाइट नहीं करी। उन्होंने आस पड़ोस से कुछ औरतों को पकड़ लिया और उनके साथ ड्रम बजाना और गाना गाना शुरू किया। Khushwant Singh की पूरी फैमिली ने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की क्योंकि थकावट से वो बीमार पड़ सकती थी और अगली सुबह यही हुआ, वो बीमार पड़ गई। हालांकि ये एक माइल्ड फीवर था, डॉक्टर्स ने बोला कि हल्का बुखार है, ठीक हो जाएगा, लेकिन उन्होंने इसे अलग तरीके से लिया। उनके मुताबिक उनका एंड अब नियर था, इसीलिए किसी और से बात करने में वो अपना टाइम ज़ाया नहीं करना चाहती थी और इसके बजाय उन्होंने प्रेयर्स रिसाइट करना सही समझा। Khushwant Singh की फैमिली ने उन्हें रोकने और समझाने की कोशिश की, लेकिन वो शांति से बेड पर लेटी रही और लगातार लगातार प्रेयर चैंट करती रही और अपनी माला फेरती रही। अचानक उनकी उंगलियां चलते चलते रुक गई और उनकी हाथों से माला गिर पड़ी। एक शांत और अनहेल्दी अपीयरेंस उनके फेस पर आने लगा क्योंकि वो अब मर चुकी थी। उनकी फैमिली ने उन्हें बेड से उठाकर ज़मीन पर रख दिया और लाल कलर के कपड़े में उन्हें लपेट दिया। हज़ारों की संख्या में चिड़ियाँ उनके पास आकर शांति से बैठ गई। Khushwant Singh की मदर ने उन्हें ब्रेड के टुकड़े दिए, लेकिन उन्होंने नहीं खाए। और फाइनली जब Khushwant Singh की फैमिली डेड बॉडी ले जाने लगी तो सारी चिड़ियाँ भी उड़कर चली गई। वो बर्ड्स कितनी सेंसिटिव थी। वो ब्रेड खाने नहीं आई थी, बल्कि ग्रैंड मदर के लिए शोक प्रकट करने आई थी, जिन्होंने न जाने कितने दिन अनेकों चिड़ियाओं को खाना खिलाया था। तो दोस्तों, यहाँ पर इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है दोस्तों आपको इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.